आज मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं कैसे क्या अनुभव है जो आपको ये बात आज कंफर्म कर देंगे कि जो आपने साधना करी है, नवरात्रों में करी है, कभी भी करी है, अभी फिलहाल नवरात्रे गए तो आप लोगों ने नवरात्रों में करी है, तो ऐसे क्या अनुभव है जो आपको कंफर्म कर देते हैं कि आपको सिद्धि शक्ति प्राप्त हो गई है, जिस के लिए आपने साधना की थी वो सफल हो गई है। कुछ ऐसे अनुभव आपको महसूस होते हैं, उसके बारे में बात करूंगा, जैसे कि बार बार उबासी आना जब आप मंत्र कर रहे थे तो, है ना, और वाइब्रेशंस का महसूस होना, आपको रीढ़ की हड्डी में ऐसा लगना कि कैसे आपकी ऊर्जा ऊपर नीचे हो रही है, या कुछ कुछ महसूस होना, या आज्ञा चक्र पे खिंचाव सा महसूस होना, इन सब के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। साइंस को यूज करते हुए सभी के अनुभव के, सभी जो आपको अनुभव हुए उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। Jai mata di आप सभी को। You are watching Maa Adishakti meditation kendra, हम सब के प्यारे से चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। अभी रिसेंटली मैंने कुछ स्कैनिंग की, ऑरा स्कैनिंग, जैसे कि आप सबको पता है मैं ऑरा स्कैनिंग करता हूँ, तो मैंने बहुत लोगों को बताया कि आपको माँ काली की सिद्धि मिली है, शक्ति मिली है, आपको माँ दुर्गा के तत्व, माँ की कृपा मिली है, एंड आपकी कुंडलिनी अब हृदय से ऊपर जाकर विशुद्धि तक पहुंच गई है। और काफी लोगों ने मुझे बताया कि उनको कुछ इस प्रकार के अनुभव हुए, कुछ इस प्रकार के अनुभव हुए। इन अनुभवों का मतलब क्या होता है? जैसे कि आप सब लोगों के मन में इच्छा रहती है, तो जब लोग मुझसे अपॉइंटमेंट लेते हैं, मुझसे बात करते हैं, तो वो भी इस बारे में मुझसे पूछते हैं। ऐसे ही मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इस टॉपिक पर वीडियो बना के आप लोगों को पहले से ही क्लियर कर दूं कि ये जो अनुभव हैं ये होते क्यों हैं, या इनके पीछे का लॉजिक क्या है, या ये अनुभव हो रहे हैं तो उसका मतलब क्या है। अब देखो, आपने साधना की, साधना करने का मतलब है जब आपने बैठ के मंत्र जाप किया, तो मंत्र जाप करने से जो आपने नवरात्रों में की है मंत्र जाप, तो आपके ऊपर गिरे हैं बहुत सारी विश्व ऊर्जा। अब विश्व ऊर्जा गिरने की वजह से कुछ लोगों को ब्रह्मरंध्र पे, यानी कि सर के पीछे जहां बाल घूमते हैं, यहां पर कुछ लोगों को ऊर्जा महसूस हुई। तो काफी लोगों को ये कंफ्यूजन हुई कि ये सहस्त्रार है, ये ब्रह्मरंध्र है। ब्रह्मरंध्र यानी कि एक ऐसा रास्ता है जहां से आपके जाप फ्लो करता है, और जाप का फ्लो आप महसूस कर पा रहे हो अगर साधना में, तो ये बहुत अच्छा अनुभव है। इसका मतलब ये है कि आपकी बॉडी का जो ऑरा है वो स्ट्रांग हो रहा है, क्योंकि ब्रह्मरंध्र को महसूस करना, बॉडी में वाइब्रेशंस होना, बॉडी में कंपन होना, ये दर्शाता है कि आपका ऑरा बन गया है। एक और अनुभव बताता हूं, जब आप जाप कर रहे हो तो बॉडी या तो आपके आगे पीछे आगे पीछे हो रही थी या गोल गोल हो रही थी। इसका कारण होता है कि आपके ऊपर विश्व ऊर्जा गिर रही है, क्योंकि जब एक चीज के ऊपर करंट गिरता है तो उसकी बॉडी झेल नहीं पाती और आगे पीछे या गोल गोल होने लगती है। जब आप एक एडवांस लेवल पे चले जाओगे तो ये दोनों अनुभव आपको बंद हो जाएंगे, क्योंकि आपकी बॉडी इन ऊर्जाओं को अच्छे से अब लोग अब एब्जॉर्ब करने लग गई है। तीसरे अनुभव जो आप लोगों को होता है सिद्धि शक्ति प्राप्त होने का, जो ये बड़ा इंपॉर्टेंट अनुभव है, जाप करते वक्त डर लगना और ऐसा महसूस करना कि आसपास कोई खड़ा है और आपको देख रहा है।
ये एक ऐसा अनुभव है जो मेरे साथ हुआ है। अभी अपॉइंटमेंट में बहुत लोगों ने मुझसे डिस्कस कर, मैंने उन्हें समझाया कि जब हमारी सिद्धि बन जाती है तो हमें हर वक्त ऐसा लगता है कि हमें कोई देख रहा है, हमारे कोई पीछे खड़ा है, हम बार बार मुड़ के देखते हैं, यार कोई देख तो नहीं रहा, यार कोई देख तो नहीं रहा है, यार कोई देख तो नहीं रहा है, ये सारी चीजें होने लग जाती है। तो ये सिद्धि के कारण होता है। कुछ टाइम बाद ही आपको बंद हो जाएगा क्योंकि आप आदत में हो जाओगे कि आपके आसपास कोई है। तीसरी चीज, कन्याएं दिखना सपने में, अगर आपने माँ की साधना की है तो, हनुमान जी की है तो बंदर का दिखना, शिव जी की है तो शिवलिंग का दिखना, स्वप्न के माध्यम से कुछ ना कुछ संकेत मिलना भी एक बहुत अच्छा अनुभव होता है। चौथी चीज, अगर आप साधना कर रहे हो और साधना करते वक्त बहुत सारी गड़बड़ चीजें हो रही है, जैसे कि ब्रह्मचर्य तोड़ने का मन करना या ब्रह्मचर्य टूट जाना, बार बार उल्टी चीजें खाने का मन करना, यार जाप नहीं करना है ऐसा मन में विचार आना, ये सारी चीजें साधना के समय तब होती है जब भगवान की नजर आप पर पड़ जाती है और भगवान अपने एनर्जी को भेज देते हैं आपके इस साधना को और डिफिकल्ट बनाना। तो आपके मन में अजीब अजीब से विचार आएंगे, यार मैं क्यों कर रहा हूँ ये जाप, मुझे छोड़ देना चाहिए, यार आज छुट्टी ले लेते हैं, आज नहीं करेंगे meditation, यार चलो आज अपना व्रत ही तोड़ लेते हैं, अब और व्रत नहीं रखा जा रहा है। ये सारे ऑब्स्टेकल या और भी बहुत सारी कठिनाइयां अगर आपके साधना में आ रही हैं तो कहीं ना कहीं भगवान की नजर आप पे पड़ गई और आप सही जगह पे जा रहे हो, इसलिए भगवान आपका टेस्ट ले रहे हैं। और तब भी अगर आप एकदम कठिन से एकदम स्ट्रांग रहकर खड़े रहोगे साधना में तो डेफिनेटली आपकी साधना ये बेस्ट होने वाली है, कोई आपको नहीं रोकने वाला है भगवान की कृपा मिलने से। और भी बहुत सारी चीजें, जब आप जाप कर रहे हो तो आपको उबासी का आना, उबासी का आना, आंसू का आना आंखों से, भाव वाले आंसू नहीं है, जब उबासी आती है तो साथ साथ आंसू आते हैं। ये एक रीजन होता है बॉडी में एनर्जी का। देखो हमारी बॉडी में कई बार नेगेटिव पॉजिटिव दोनों एनर्जी होती है। जब हमारी बॉडी एनर्जी को बाहर निकाल रही होती है, पॉजिटिव एनर्जी अंदर जाती है और नेगेटिव एनर्जी जब बाहर निकलती है तो बहुत बार हमें उबासी आती है और ये अच्छा अनुभव होता है ऊर्जाओं का। तो उबासी नेगेटिव कारणों की वजह से, पॉजिटिव एनर्जी की वजह से भी आती है। दोनों ही केसेस अच्छे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जाप के समय आ रही है। अगली बात मैं आपको करूं, अगला अनुभव क्या होता है? अगला अनुभव होता है, बहुत सारे वैसे तो ऐसे अनुभव हैं बट कुछ लोगों को भी अनुभव हो जाते हैं। अगला अनुभव होता है कि जब आप सो रहे हो या जब आप जाप कर रहे हो, बेसिकली पहले मैं इस अनुभव की बात करूं, जब आप जाप कर रहे हो तो आपको बार बार नींद आना और बार बार आप नींद में जा रहे हो, ध्यान में जा रहे हो, यह अनुभव भी बहुत अच्छा है। जब बहुत ज्यादा ऊर्जा आपकी बॉडी पे गिर जाती है तो आपकी बॉडी सोने लगती है, ठीक है। अब देखो, क्योंकि आप सब लोग जानते हो मैं meditation क्लासेस भी लेता हूँ, बहुत लोग मुझसे जुड़े हैं, meditation क्लासेस सीखते हैं, कुंडलिनी के बारे में सीखते हैं, meditation के बारे में सीखते हैं, ऑरा के बारे में सीखते हैं। तो हम लोग भी क्लासेस में बहुत सारी ऐसी बातें करते हैं। मैंने कई बार बताया है कि जब आप साधना कर रहे होते हो तो आपको डरावने अनुभव भी हो जाते हैं। कैसे? जैसे कि बार बार अजीब से सपने आना कि सपने में आपके पीछे कोई भाग रहा है और जब भी आप जाप कर रहे हो तभी आपके सर में दर्द हो जाना, पेट में दर्द हो जाना, ये सब भी नेगेटिविटी के कारण तो होता ही है। कभी कभार भगवान परीक्षा लेते हैं तब भी ऐसा होता है। कभी कभार साधना करते वक्त रात को नींद आनी बंद हो जाती है, लेट नाइट तक आप जगे रहते हो, या फिर बहुत ज़्यादा नींद आ जाती है। तो ये सारी चीज़ें साधनाओं में होती है, बहुत नॉर्मल है। ये साधना में होना एक आम बात होती है। क्यों? क्योंकि आप सब लोगों को अनुभव होते हैं। बहुत सारे लोगों के मैसेज आए कि भैया मुझे डरावने सपने आ रहे हैं, मैं साधना कर रही हूँ, तो कहीं नेगेटिविटी तो नहीं आ गई। तो मैंने उन्हें यही बताया कि आप को ऐसे सपने आना आम बात होती है, क्योंकि भगवान की एनर्जी जब आपको मिलने वाली होती है तो उससे पहले बहुत डरावने सपने आते हैं। या नेगेटिविटी भी जब आपके बॉडी से जा रही होती है, आप साधना कर रहे हो पहले नेगेटिविटी, तो, तो आपको डराएगी कि आप छोड़ दो ये सब, ये सब क्यों कर रहे हो, ये सब छोड़ दोगे तो मैं तो बच जाऊंगी एटलीस्ट, नेगेटिविटी ऐसा सोचती है। तो ये सारे अनुभव आपको होते हैं, बट ये सारे अनुभव अगर आपको हुए हैं तो आप कहीं ना कहीं सही दिशा में गए हो। सबसे बेस्ट अनुभव बताऊं, गारंटेड आपको सिद्धि मिल गई है, ये हंड्रेड परसेंट कंफर्म हो जाएगा। साधना के एंड में आपकी तबीयत खराब हो गई, साधना का सातवां आठवां नौवां दिन है और आपकी तबीयत खराब हो गई, बॉडी में पेन महसूस हो रहा है, फीवर फीवर सा महसूस हो रहा है, बॉडी थकी थकी लग रही है, आंखें दबी दबी लग रही है, सर में दर्द, या बॉडी अच्छा नहीं फील कर रही है, हेल्दी नहीं फील कर रहे हो, पेट पूरा खराब हो गया है, डाइजेशन में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो गई है। This is because of the extra energy जो आपकी बॉडी में आ गई है, तो आपका बॉडी का पूरा सिस्टम अनबैलेंस हो जाता है। ये भी एक बहुत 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 पॉजिटिव अनुभव है। I hope मैं कहीं ना कहीं आपको ये बात क्लियरली समझा पाया हूं कि साधना जो आप कर रहे हो वो आपकी सफल हुई है। बाकी आप ऑरा स्कैनिंग कराना चाहते हो, मेरा नंबर दिया गया है आपकी स्क्रीन पर। आप मेडिटेशन क्लासेस लेना चाहते हो, स्क्रीन पे नंबर है, डेफिनेटली मेरी टीम से आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो। Jai mata di आप सभी को, मिलेंगे हम ऐसे बहुत सारे अमेजिंग वीडियोस के साथ। Jai mata di, जय श्री राम।